अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूले। इस वीडियो में दी गई जानकारियां धार्मेक आस्थाओं और लौकिक मान्यताओं पर आधारित हैं, जिसे मात्र सामान्य जिन्रुची को ध्यान में रखकर प्रस्तत किया गया है। उंग चिन, उंग चिन को वास्तुशास्तर में बहुत महत्वपून माना गया है। उंग स्रिष्टी के रचनाकार भगवान ब्रह्मा का प्रतीक है। उंका चिन घर में रखने से एक खास प्रकार की उर्जा का संचार होता है जो घर में रोगों को उत्पन करने वाली उर्जा को नश्ट करती है। इसे आप अपनी मन्चाही जगह पर रख सकते हैं। स्वास्तिक चिन का प्रयोग प्राचीन काल से हो रहा है। हिंदू धर्म के लिए स्वास्तिक चिन माननिय प्रतीक चिन है। बास्तुशास्त्र में भी इसका बहुत महत्व है। यदि आपको लगता है कि आप धन से संबंधित समस्या से पीरित हैं, धन आता है लेकिन पानी की तरह बह जाता है तो अपने घर में स्वास्तिक चिन्ह वश्य ले आएं। इस चिन्ह को अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ लगाएं। मंगल कलश मंगल कलश भी भारतिय परंप्रा का एक अनिवार्य अंग है, जिसमें शुब प्रतिकों के माध्यम से सौभागय को आमंतरत किया जाता है। यह मिट्टी का पात्र होता है, जिसमें शुध जल भरा होता है। इस पर अशोख्य आम की पत्तियों का प्रयोग भी किया जाता है। वास्तू शास्त्र के अनुसार मंगल कलश को घर में रखने से सकारात्म कूर्जा का संचार होता है।